गांधी सड़क मार्ग से चूरा चांदपुर जाना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें रास्ते में ही रोक दिया। इसे लेकर जमकर बवाल भी हुआ। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सरकार की नीयत पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने मणिपुर पर अपनी चुप्पी तोड़ने की जहमत नहीं उठाई है। उन्होंने राज्य को अपने हाल पर छोड़ दिया है। अब उनकी डबल इंजन वाली विनाशकारी सरकारें राहुल गांधी की पहुँच को रोकने के लिए निरंकुश तरीकों का इस्तेमाल कर रही है। ये पूरी तरह से अस्वीकार्य है और सभी संवैधानिक और लोकतांत्रिक मानदंडों को तोड़ने वाला है। मणिपुर को शांति की ज़रूरत है, टकराव की नहीं। खड़गे ने मोदी सरकार पर सवाल उठाए तो बचाव में मणिपुर बीजेपी प्रभारी संबित पात्रा सामने आए। उन्होंने कहा कि लोग उनसे सवाल कर रहे हैं कि आखिर कांग्रेस ने इतनी गलतियाँ पहले क्यों की थी, आज तक वो मसले हल क्यों नहीं हो सके। जिस जिद के साथ राहुल गांधी यहाँ आए वो ठीक नहीं है। संवेदनशील जगहों पर जागरूकता के साथ जाना चाहिए। संबित पात्रा ने मणिपुर समस्या के लिए एक तरह से कांग्रेस को ही जिम्मेदार ठहरा दिया और कहा कि राहुल को रोका नहीं गया था, उन्हें हवाई मार्ग का विकल्प दिया गया था। बीजेपी के आरोपों पर कांग्रेस की ओर से तुरंत पलटवार किया गया। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा, शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो ऐसा बयान दे रही हैं। राहुल गांधी वहां लोगों को ढांढस बनाने जा रही हैं। संबित पात्रा से हमें नसीहत नहीं चाहिए, वो इंचार्ज है मणिपुर के, उनकी और उनकी पार्टी की क्या जवाबदेही है। जिस भी माध्यम से जाएं, राहुल गांधी जाएंगे जरूर। जब मणिपुर अशांत है तब बीजेपी इसे विरासत का मुद्दा बता रही है। इस बीच शिवसेना यूबीटी के सांसद संजय राउत ने दावा किया है कि मणिपुर में चल रहे टकराव के पीछे चीन का हाथ है, लेकिन हमारी सरकार चीन के खिलाफ अपना मुंह नहीं खोलेगी।